आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES का यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। सत्रह अट्ठारह अट्ठारह उन्नीस उन्नीस बीस के सारे जो order ऑफिसर पास कर रहे हैं ये Invalid हो सकते हैं। सर क्या बात कर रहे हो, जो order पास हुए वो Invalid हो सकते हैं? भैया ये बात मैं नहीं कह रहा, ये बात कह रहा है Guwahati high court. Guwahati high court ने जजमेंट दी है अभी 19 सितंबर को। और ये जो गुवाहाटी हाई कोर्ट है, देखो ये आसाम, नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, सबकी जुरिडिक्शन यही लगती है। तो यहाँ पर एक केस हुआ, केस को समझना बहुत बढ़िया केस था। केस क्या है बड़ा अच्छा आपको समझ आएगा। ऑफिसर ने order पास करा 4 मई 2024 को। 4 मई 2024 को order पास करा सीजीएसटी के अंदर भी और एसजीएसटी के अंदर भी, और सेक्शन 73(10 के हिसाब से order पास हुआ। अब असेसी ने इसे चैलेंज कर दिया। असेसी ने क्या बोला हाई कोर्ट में कि भैया ये वाला जो order है, ये वाला जो order है जो लिमिटेशन पीरियड दिया गया है 73(10 में, उसके अगेंस्ट है। तो अब यहाँ पर डिपार्टमेंट ने क्या बोला होगा, डिपार्टमेंट ने ये चीज बोली होगी कि भैया हमने तो सेक्शन एक सौ अड़सठ ए के अंदर जो नोटिफिकेशन आई थी, क्योंकि आपको पता होगा इन्होंने क्या करा था, डेट एक्सटेंड कर दी थी, और वो डेट एक्सटेंशन की पावर क्या थी, सेक्शन 168 ए से। अब चलो एक बार सेक्शन 168 भी पढ़ लो। सेक्शन 168 क्या कहता है, power of government to extend time limit in special circumstances, कि अगर गवर्नमेंट चाहे तो किसी भी चीज की टाइम लिमिट बढ़ा सकती है। लिखा हुआ है not with anything contained in this act the government में on the recommendation of council. Word को हाईलाइट करो, on the recommendation of council. क्या कभी काउंसिल ने रिकमेंड करा था कि भैया ये जो नोटिस की डेट है, ये जो order की डेट है, इसे बढ़ा दो? जब काउंसिल ने रिकमेंड ही नहीं करा और आपने नोटिफिकेशन इशू कर दी कि भैया हम डिपार्टमेंट के लिए इसकी डेट बढ़ाते हैं, तो क्या वो वैलिड होगी? मेरे हिसाब से वो बिल्कुल वैलिड नहीं होगी। यही बात हाई कोर्ट ने बोली है कि सेक्शन 168 ए क्या कहता है कि भाई आप डेट एक्सटेंड कर सकते हो on the recommendation of council, ठीक है, लेकिन GST काउंसिल में अगर रिकमेंड हुआ ही नहीं तो आपने उसकी डेट को एक्सटेंड करा कैसे? तो यहाँ पर ये बहुत बढ़िया चीज इन्होंने बताई है, और ये जो order इन्होंने पास करा है तो ये लिखा है both the central as well as state thereby extending the period by the order taking into account the has been passed without jurisdiction and accordingly is set aside and quash. तो यहाँ पर मुद्दा यही था डिस्कशन का कि यहाँ पर ये जो इन्होंने order पास करा, ठीक है ना, 168 ए का सहारा लेके, तो इन्होंने लिखा है नो नोटिफिकेशन पास अंडर 168 ए।
क्योंकि वो GST जो GST काउंसिल की रिकमेंडेशन है उसके बाद होना चाहिए था। तो भैया अगर आपको ऐसे कोई order आए हुए हैं तो आप यहाँ पर ये वाला order अपने फेवर में लगा सकते हो। 19 सितंबर 2024 का order है ये, 19 सितंबर 2024 का। आपको अगर इसकी कॉपी चाहिए तो आप हमारी टीम से इसकी कॉपी भी मांग सकते हो। समझ में आ गई ये वाली बात? हाँ सर, ये वाली बात हमारे को समझ में आ गई है। तो अगर कोई भी ऐसे order है, कोई भी ऐसे order है कि भैया जो टाइम लिमिट के बाद पास हो रखे हैं तो आप उन्हें चैलेंज कर सकते हो। और अगर ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है, सेक्शन 168 ए क्या कहता है, बाकी सेक्शन क्या कहते हैं, तो हमारा गुरु Dronacharya कोर्स आ रहा है 8 दिसंबर 2024 से, ठीक है ना। संडे को इसकी classes होंगी, हर संडे इसकी classes होंगी। अगर आपकी कोई क्लास मिस हो जाती है तो आपको इसकी रिकॉर्डिंग भी मिलेगी ऐप के थ्रू, और लाइव टू जैसे मेरी ये क्लास हो रही है बिल्कुल लाइव आपको जूम ऐप पर क्लास मिलेगी। तो अगर अभी तक आपने इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तो फटाफट से इसमें रजिस्ट्रेशन करा ले, क्योंकि लिमिटेड पीरियड के लिए ये प्राइस रखा गया है, इसके बाद प्राइस जो होगा वो बढ़ जाएगा। तो फटाफट से इस बैच में रजिस्ट्रेशन करा ले। सर ये तो बैच बड़ी दूर है, हमारे को तो कोई दूसरा बैच दे दो। तो भैया अभी हमारा अर्जुन कोर्स चल रहा है, आपको उसमें रजिस्ट्रेशन कराना है तो उसमें करा सकते हैं। 80% कोर्स उसका हो चुका है, आपको उसकी रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगी और 20% कोर्स जो बचा हुआ है वो लाइव भी मिल जाएगा। तो अगर आपको कोई भी कोर्स ज्वाइन करना है आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि ये जो ड्यू डेट के बाद, जो ये टाइम लिमिट के बाद, ठीक है ना, डिपार्टमेंट ने order पास करे, ये सही है या गलत है, ठीक है, क्या ये हाई कोर्ट ने बिल्कुल सही किया या नहीं किया। मेरे हिसाब से हाई कोर्ट ने यहाँ पर बिल्कुल सही किया कि अगर कोई भी order टाइम लिमिट के बाद है तो उसे रिजेक्ट कर दिया। और 168 ए का जो हवाला था कि जो नोटिफिकेशन है कि भाई पहले नोटिफिकेशन तो आनी चाहिए, और सिर्फ नोटिफिकेशन नहीं आनी चाहिए, नोटिफिकेशन आने से पहले वो GST काउंसिल में रिकमेंड भी की गई हो, क्योंकि सेक्शन 168 इस चीज़ की बात करता है कि भैया रिकमेंडेशन होनी ज़रूरी है। समझे इस बात को? हाँ सर ये वाली बात क्लियर है। और यहाँ पर इस बात को और समझ लेना, सेम इस तरह की जजमेंट यहाँ पर गुजरात हाई कोर्ट में भी है। गुजरात हाई कोर्ट ने स्टे लगा रखा है क्योंकि वहाँ पर ये कह रहे हैं कि नोटिफिकेशन इस वाले सेक्शन में तभी आ सकती है in respect of action which can not be completed और complied with due to force majeure. तो यहाँ पर फोर्स मेजर कुछ था ही नहीं जो इन्होंने टाइम लिमिट बढ़ाई थी। तो ये सारे जो नोटिस है, सारे जो order है जो पास हुए हैं वो चैलेंजेबल है, वो Invalid हो सकते हैं। आपका क्या व्यू है मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you.